कैंची नाम की एक गेंडी अपने बच्चे के साथ सो रही होती है। अचानक यहाँ पर तीन गेंडे भी आ जाते हैं। तभी मरमत नाम का ये गेंडा कैंची को बोलता है, देखो मैडम, हमको पेड़ की छांव में बैठने दो, हम काफ़ी दूर से पैदल चल के आ रहे हैं। ये सुनकर कैंची का बच्चा ढीलू आगे आता है और बोलता है, आपको दिखाई नहीं देता क्या? हम लोग पहले से यहाँ पर बैठे हैं, जाओ जाके कोई और जगह देख लो। ये सुनकर तीनों गेंडे मुंह लटका कर वापस चले जाते हैं और यहाँ आकर कैंची को भगाने का दूसरा प्लान बनाते हैं। इधर ढीलू गुस्से के साथ अपनी माँ को बोलता है, माँ ये जानते नहीं है मुझको, मैं बहुत खतरनाक गेंडा हूँ। तभी कैंची बोलती है, देखो बेटा, कभी भी अपने बड़ों से ऐसे बात नहीं करते, चाहे सामने वाला कोई भी हो, हमेशा उसकी इज्जत करनी चाहिए। ये सुनकर ढीलू शांत होकर बैठ जाता है। अचानक तीनों गेंडे कैंची के पास वापस आते हैं और प्लानिंग के अकॉर्डिंग इस पेड़ से होकर कैंची से भिड़ जाते हैं। समय रहते कैंची समझदारी दिखाती है और इन गेंडों से समझौता कर लेती है और तीनों गेंडों के साथ कैंची को भी पेड़ की छांव मिल जाती है।